नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक डिज़ाइनर हो, ग्राफिक डिज़ाइनर हो, आपके पास ग्राफिक डिज़ाइनिंग की बहुत ज़बरदस्त स्किल है, तो मैं आज आपके पास एक अच्छा वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे ग्राफिक डिज़ाइन करके अच्छा खासा इनकम कर सकते हो। मे भी हो सकता है वो $500, $1000 तक हो सकता है, वो भी फ्रीलांसिंग बेस में। ये मेरा Work From Home का फोर्थ वीडियो है दोस्तों, तो ध्यान रखना और वीडियो को अच्छे से देखना, क्योंकि मैं जिस साइट के बारे में बात करने वाला हूं वो है CrowdSpring. CrowdSpring के बारे में आपने सुना नहीं होगा मेरे ख्याल से, अगर आपने सुने हैं तो आप कोई बात नहीं, आप इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हो। अगर आपने नहीं सुना है तो आप प्लीज इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं CrowdSpring में किस तरह से आप आईडी बनाओगे, किस तरह से प्रोजेक्ट बिड करोगे, किस तरह से इनकम करोगे, मैं एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। और खासकर यहां से दोस्तों याद रखना, बहुत अच्छा खासा इनकम किया जा सकता है। तो चलिए फटाफट अपने कंप्यूटर स्क्रीन में जाते हैं और आपको सारा कुछ बताता हूं।
तो गाइस मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गया हूँ। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें क्रोम ब्राउज़र या मोजिला फायरफॉक्स या जो भी ब्राउज़र आपको पसंद है आप वो खोलेंगे। उसके बाद हमें यहाँ टाइप करना है CrowdSpring. देखिए यहाँ पे मेरा ऑलरेडी ब्राउज़र पे ओपन किया हुआ है, तो इसे मैं डायरेक्ट यहाँ पे जा रहा हूँ crowdspring.com। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी दे दूंगा, जहाँ से आप डायरेक्ट साइट पे जा सकते हैं। जाने के बाद अपने को कुछ करना नहीं है, हमें इस साइट को ओपन कर लेना है। ये बहुत ही सुंदर इंटरफेस यहाँ पे देखिए दिखा रहा है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन दे रहा है I need a banner ad, brochure, big theme, blog theme, brochure, book cover, whatever. आपको जो जो सर्विसेज आप अगर यहाँ से बनवाना चाहते हैं तो आप यहाँ से बनवा सकते हैं। मगर हम यहाँ पे आए क्या इनकम करने के लिए, तो इनकम करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें डायरेक्ट ज्वाइन में जाना होगा। ज्वाइन में जाने के बाद अब यहाँ पे क्या है, आप क्रिएटिव बनाना चाह रहे हो तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे ईमेल आईडी अपना टाइप करना है। टाइप करने के बाद ये सारे सेक्शंस जो जो आपको आती है, अब वो सेक्शंस यहाँ पे देख लो, उन सेक्शंस को आप क्लिक कर दोगे, मतलब टिक कर लोगे। टिक करने के बाद जैसे ही डन होगा, डन होने के बाद आपको एक मेल भेज दिया जाएगा जो आपके मेल इनबॉक्स में आएगा। मेल में आपको एक लिंक दिया जाएगा, उस लिंक को जब क्लिक करेंगे उसके बाद आपका प्रोफाइल सेक्शन ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको अपनी बाकी डिटेल्स भरनी है। तो दोस्तों मैंने ऑलरेडी अपना आईडी बना चुका है, तो मैं क्या करूंगा, मैं डायरेक्ट लॉगिन में जाता हूं और लॉगिन में उसके बाद मैं आपको एक एक इंटरफेस बढ़िया से बताता हूं। ये देखिए, जैसे ये मेरा प्रोफाइल है, प्रोफाइल में मैं यहाँ जाता हूँ, प्रोफाइल में देखिए क्या क्या है। प्रोफाइल जैसे मेरी पुरानी प्रोफाइल है, यहाँ पे 72% रेपुटेशन है मेरी, यहाँ पर वेब डिज़ाइन वगैरह मैं करता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं एडिट करके आपको दिखाता हूँ। एडिट में क्या है, यहाँ पे आप एक सुंदर सा बैनर दे सकते हो जो आप बना के चाहो तो आप वो ऐड कर लो। इसके बाद आप यहाँ से फ़ोटो ऐड करोगे, यहाँ पे आप अपना डिटेल्स डालोगे, आप क्या करते हो, आप जैसे वेब डिज़ाइन है, ग्राफिक्स डिज़ाइन है, ये सारा कुछ आप यहाँ से सेलेक्ट करके स्पेशलाइजेशन शो करते हो। उसके बाद आप क्या-क्या लैंग्वेज स्पीक करते हो ये यहाँ पे आपको चूज़ कर लेना है। जैसे मैं इंग्लिश बोलता हूँ, मुझे हिंदी भी आती है, तो ये मैं दोनों लैंग्वेज चूज़ किया हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे अपना डिटेल्स देंगे जो आपके बारे में प्रॉपरली बताता है कि एक्चुअली आप क्या करते हो, क्या हो, ये सारा कुछ आपको देना है। अबाउट अच्छा सेक्शन बना के दें, क्योंकि आप जितना अच्छा अबाउट अस देंगे उतना आपका प्रोफाइल स्ट्रांग होगा। उसके बाद आप क्या है, अपने सोशल मीडिया हैंडल्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ट्विटर दिया हुआ है, ये बिहेंस की प्रोफाइल है। इसके बाद यहाँ पे भी एक और ऑप्शन है सोशल प्लेटफॉर्म का, फिर फेसबुक है, ये लिंक्डइन है। मतलब जितने भी प्रोफेशनल पोर्टल्स हैं उन सबको आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो। खासकर बिहेंस में अगर आप डिज़ाइनर हो तो बिहेंस में आप यहाँ पे अपना बिहेंस का प्रोफाइल यहाँ पे दिखा सकते हो। इसके बाद का जो सेक्शन आता है दोस्तों वो है पोर्टफोलियो का सेक्शन। आपको करना क्या है, आपको अपना पोर्टफोलियो यहाँ पे ऐड करना होगा। पोर्टफोलियो ऐड करने से पहले कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ध्यान में ये रखनी है कि आप जो भी डिज़ाइन ऐड करेंगे वो यूनिक होना चाहिए, वो आपका खुद का बना हुआ होना चाहिए। अगर आप गूगल से उठा के डालेंगे तो मे बी आपका प्रोफाइल अप्रूव ना हो और आपको नुकसान देना पड़ सकता है। तो सबसे पहले मैं एंट्री सेक्शन में जाता हूँ। एंट्री सेक्शन में देखिए, ये मैंने कुछ कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया था, मैं यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। ये सारे डिज़ाइंस मैंने खुद ही डाले थे। अब क्या है, मैं अपने अकाउंट सेक्शन में जाता हूँ। अकाउंट सेक्शन में आप जब जाइएगा तो यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी, पासवर्ड बताएगा, जैसे ये मेरे वेरीफाइड प्रोफाइल है, ठीक है। उसके बाद आपको अपना एड्रेस डालना है, आपका जो भी कॉन्टैक्ट एड्रेस है ये आप अपना अपडेट कर लोगे जब आप इनिशियल में ही प्रोफाइल बनाओगे। ज्योग्राफी आप बताओगे यहाँ पे कौन सा आप जोन में रहते हो। आप अगर इंडिया में है तो प्लस फाइव पॉइंट थ्री जीरो रहेगा, अगर कोई अदर कंट्री में है तो यहाँ से आप चूज़ कर सकते हो। एडिशनल लैंग्वेज यहाँ पे मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों ही डाल रखा था। अब जाता हूँ यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शन है, जैसे कि ये वेरिफिकेशन का प्रोसेस। वेरिफिकेशन प्रोसेस में आप देख लो यहाँ पे लोगो लोगो एंड आइडेंटिटी का है, जो हमें स्टार्टिंग में चूज करना पड़ता था, अब यहाँ पे भी चूज किया हमने। फिर वेब डिज़ाइन का है, फिर ग्राफिक डिज़ाइन का है, फिर यहाँ पे इलस्ट्रेशन का है, पैकेजिंग डिज़ाइन है, प्रोडक्ट डिज़ाइन है, नेमिंग डिज़ाइन है। अब क्या है, अगर मान के चलो मैं आपको बताता हूँ कि एक कैसे होगा। सबसे पहले देखो, मैंने यहाँ पे लोगो आइडेंटिटी में ऑलरेडी मैंने लोगो डाल रखा है, क्योंकि जो मैंने काम की थी वेब डिज़ाइन की मैंने यहाँ पे डाल रखी है, ग्राफिक डिज़ाइन की डाल रखी है। अब मान के चलो मुझे प्रोडक्ट डिज़ाइन पे काम करना है या आर्ट एंड इलस्ट्रेशन पे काम करना है। जैसे मैं ये क्लिक करूंगा, यहाँ पे क्या है, ऐड इमेज का सेक्शन दिखाएगा। यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट्स का डिटेल्स दिया हुआ है, मस्ट ये हम देख लेते हैं। Must be your original work. मैंने पहले ही कहा था कि आप गूगल वगैरह से कुछ ना डालें, आपका जो भी ओरिजिनल वर्क है, क्वालिटी वर्क यहाँ पे आप अपलोड करेंगे।
उसके बाद वो इमेज का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, जेपीजी और पीएनजी होना चाहिए। फिर यूज आरजीबी कलर स्पेस, ये कलर का सेगमेंट है, आप जानते हो, सीएमवाईके होता है, आरजीबी होता है, ठीक है। स्क्वायर इमेजेस यहाँ पे होनी चाहिए। अगर आप स्क्वायर इमेज देते हैं तो ये क्या है, ये बॉक्स में अच्छा से फिट हो जाएगा। इमेज का साइज जो यहाँ पे बताया गया है 800 बाई 800 मिनिमम बताया गया है, मैक्सिमम यहाँ पे 20 एमबी का फाइल आप ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पे पोर्टफोलियो की ये तीन इमेज यहाँ पे डालेंगे, आप चार भी डाल सकते हो। डालने के बाद आपका क्या होगा, आपका प्रोफाइल इस तरह से आ जाएगा और फिर क्या है, वो रिव्यू में चला जाएगा। रिव्यू में जाने के बाद कुछ समय के बाद आपको क्या है, वहां से अप्रूवल दे दिया जाएगा, आपको मेल से बता दिया जाएगा कि आपका प्रोफाइल अप्रूव हुआ है कि नहीं और आप CrowdSpring पे काम कर पाओगे कि नहीं। अगर आपका प्रोफाइल अप्रूव नहीं होता है तो आप फिर से नया सैंपल वहां पे डाल सकते हैं, ठीक है। हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है नोटिफिकेशन का सेक्शन। नोटिफिकेशन का सेक्शन यहाँ पे देखिए बहुत सारा है। जो जो नोटिफिकेशन आप एक्टिव करना चाहते हैं आप सारा एक्टिव कर सकते हैं, क्योंकि मान के चलो यहाँ पे काफ़ी ऑप्शंस दिया हुआ है, जैसे लोगो आइडेंटिटी, आप जिस तरह का प्रोडक्ट में काम करते हो खासकर उसको तो आप जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप लोगो पे काम करते हैं तो लोगो पे क्लिक कर लें, नेम एंड ब्रांडिंग पे करते हैं तो उसको क्लिक कर ले, product packaging, web design, web mobile design, business advertising, art and illustration, clothes and merchandise, books and magazine, ये सारे पे आप जिससे जिस पे काम करते हैं उसको क्लिक करना बहुत ज़रूरी है। सिंपल है, बहुत ऐसे ही आप आसानी से क्लिक कर सकते हो। देखो मैंने बहुत सारे ऑप्शंस ऑन कर रखे हैं क्योंकि मुझे सारे प्रोजेक्ट्स के नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम चाहिए होते हैं। इसके बाद आता है फाइनली पेमेंट सेगमेंट। पेमेंट में आपको करना क्या होगा, पेमेंट का जो सेगमेंट है बहुत ही ईजी है, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता है। आपको ये सेक्शन में आना पड़ेगा। यहाँ पे आने के बाद आपको मैनेज सेक्शन में जाना है। अब मैनेज सेक्शन में मान के चलिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिया हुआ है, एक पेपाल का दिया हुआ है और एक पायोनियर का दिया हुआ है। पायोनियर की अकाउंट है तो पायोनियर को आप लिंक करेंगे, अगर पेपल का अकाउंट है तो पेपल को आप यहाँ पे लिंक करेंगे। बेसिकली कुछ होता नहीं है पेपल में, आप ईमेल आईडी देंगे, आपका जो भी पेपल अकाउंट से लिंक है, पेपल अकाउंट बना हुआ है तो आप उससे लिंक कर लेंगे, या पायोनियर आपने बनाया है तो पायोनियर से आप लिंक कर लेंगे और इसे डन कर देंगे। डन करते ही आपका प्रोफाइल फुल प्रूफ बन चुका है। अब हम चाहते हैं कि प्रोजेक्ट्स हम किस तरह से वॉच करेंगे, उन पे किस तरह से बिड करेंगे। तो सबसे पहले हम एक्सप्लोर में जाते हैं। एक्सप्लोर में देखिए यहाँ पे आपको एक एक प्रोजेक्ट्स दिखेगी जिसकी डेडलाइन के साथ आएगी। सबसे पहला प्रोजेक्ट है ये देखिए, custom logo design for a new non profit initiative. 111 entries हो चुकी है, इसमें 16 मिनट टाइम बचा हुआ है। तो देखो दोस्तों, आप उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करोगे टाइम, उस प्रोजेक्ट में आप अपना प्रोफाइल, अपना क्रिएटिव अपलोड करोगे जिसमें आपको लगेगा कि आप कर सकते हो और उसके लिए आप वैलिड और बेस्ट डिज़ाइन दे पाओगे। उसके लिए भले आपको दो दिन तीन दिन का लेट का क्रिएट कॉन्टेस्ट आप पकड़े, कोई दिक्कत नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है कि हमें सात मिनट बाकी है या सात घंटा बाकी है या दस घंटा बाकी है, हम इमीडिएट उसी में डालेंगे, ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है। आप लेट वाला इनिशियल बेसिस में पकड़े, फिर धीरे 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 जैसे आपकी डिज़ाइनिंग स्किल इंप्रूव होती है और आप यहाँ पे पुराने होते जाते हैं तो आप अपने कॉन्टेस्ट को उस हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको एक कॉन्टेस्ट आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे इसी को पकड़ लेता हूँ, सेवनटीन आवर्स इसका बचा हुआ है। अब इसमें करना क्या होगा, हम इसको खो चुके हैं। खोने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं पार्टिसिपेट नहीं कर सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे ये प्लेटिनम यूजर्स के लिए सिर्फ है, तो हम इसे छोड़ देते हैं। हम नेक्स्ट में जाते हैं, नेक्स्ट वाला कोई अच्छा प्रोजेक्ट देखते हैं जिसमें इस तरह का कोई इशू ना हो। तो हम आते हैं यहाँ पे, देखिए इस पे आते हैं, इस प्रोजेक्ट में भी आते हैं, देखते हैं क्या स्टेटस है। हाँ, यहाँ पे देखिए हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पर बिडिंग बजट जो है, विनिंग अमाउंट है चार सौ डॉलर है, एंट्रीज यहाँ पे पैंतालीस हो चुकी है और सत्रह क्रिएटिव्स डल चुके हैं। अपडेट्स क्लाइंट के एंड से कुछ नहीं है। यहाँ पे क्या है देखिए, किस इंडस्ट्री से आपको ये लोगो बनाना है, यहाँ पे देखिए लीजिए रस्टिक बैक कंट्री लॉज है, तो इसका हमें डिज़ाइन करना है। तो यहाँ पे इंडस्ट्री दिया हुआ है, क्या है, travel and hotel industry. Company का ओवर थ्रू दिया हुआ है, rustic off back country lodge in a national park known for incredible hospitality and amazing food. तो ये पूरा डिटेल्स आप प्रॉपरली पढ़ लेंगे। उसके बाद ये जो लोगो डिज़ाइन होगा ये कहाँ कहाँ पे यूज़ होने वाला है, तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए प्रिंट एड में यूज़ होने वाला है, मतलब आपका जो हार्ड कॉपी प्रिंट्स होता है, चाहे वो लेटर हेड हो या बिल बुक हो, ये सारे में प्रिंट होगा। इसके अलावा क्लोथिंग्स में, कपड़े में जाएगा, मतलब रेस्टोरेंट अगर है तो मान के चलिए अगर ये रेस्टोरेंट है तो, या कोई ट्रैवल एजेंसी है तो जिस तरह से हम टी शर्ट में देखते हैं लोगो प्रिंट होता है, या एजुकेशन इंडस्ट्री में प्रिंट होता है, तो उसी हिसाब से ये टी शर्ट में भी प्रिंट होगा। उसके अलावा डिजिटल में यूज़ होगा, डिजिटल एसेट चाहे फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, वेबसाइट हो गया, ये सारे में यूज़ होगा। अच्छा, साइनेज में भी यूज़ होगा, देखिए यहाँ पे ग्लो साइन बोर्ड वगैरह में भी यूज़ होगा। अब क्लाइंट यहाँ पे क्या कहता है, इनका प्रेफरेंस क्या है, यहाँ पे उनके लोगों में आइकन भी चाहिए उन्हें और टेक्स्ट भी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए एडजेक्टिव्स दिया हुआ, उनका क्या क्या है, मॉडर्न और क्लासिकल के बीच में मांगा है, क्लासिक्स और मॉडर्न के बीच में है।
मिनिमल देखिए और कॉम्प्लेक्स। मिनिमल इसमें मिनिमलिस्टिक डिज़ाइन वो फॉलो करते हैं, मतलब सिंपल चाहिए। फेमिनिन और मैस्कुलिन, ये मैस्कुलिन और फेमिनिन के मिडिल में है। प्लेफुल, यूथफुल, मैच्योर्ड इनको डिज़ाइन चाहिए। इकोनॉमिकल और लग्जरियस, इनका प्रेफरेंस लग्जरियस है। ऑर्गेनिक और जियोमेट्रिक, जियोमेट्रिक और ऑर्गेनिक के बीच में है। एब्स्ट्रैक्ट एंड कॉन्क्रीट ये मिडिल में। कलर प्रेफरेंस यहाँ पे इन्होंने दे दिया है, हमें इसी कलर्स के बीच में उनके लोगों को डिजाइन करना होगा। लोगों का टेक्स्ट क्या होना चाहिए? चैरिट क्रीक लॉज, हमारे ये टेक्स्ट होना चाहिए लोगों पे। अब यहाँ पे टॉप थ्री थिंग्स क्या सोचने के लिए, क्या समझने के लिए, नेचर, एडवेंचर, एक्सपीरियंस, ये तीन चीज इस बिजनेस को डिफाइन करता है। तो हमें इस टाइप का ध्यान में रख के एक सुंदर सा लोगो बनाना है और इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है। अब यहाँ पे एडिशनल इन्फो क्या दिया हुआ देख लीजिए। Want to inspire people to take a trip in nature to a national gem and stay the night where they will have a natural experience like they have never before. तो इस सिंपली ये क्या है, देखो इनका जो टॉप थ्री टेक्स्ट है ये पूरा डिफाइन कर रहा है। ये इनका कहना है कि ये जो लोगो है ये डिफाइन करेगा कि वो यूज़र्स को या ऑडियंस को बुलाना चाहते हैं नेचुरल एनवायरनमेंट में रहने के लिए, जहाँ पे उन्हें एक एडवेंचर का महसूस होने वाला है, बहुत मस्ती करेंगे और अच्छा एक्सपीरियंस होगा। तो उस हिसाब का लोगो हमें डिज़ाइन करना है। जब लोगो आपका डिज़ाइन हो जाएगा दोस्तों, आपको करना क्या है, अब यहाँ पे हम आते हैं एंट्रीज में। अब देखिए यहाँ पे कुछ कुछ एंट्रीज जो लोगों ने ऑलरेडी डाल रखा है, हम ये सैंपल चेक कर सकते हैं। सैंपल से हमें पता चल जाएगा कि किस तरह का लोगो यहाँ पे चल सकता है। मगर दोस्तों आप याद रखना, इनसे कॉपी लोगो मत करना, आप अपना खुद का दिमाग लगाना, खुद को अपनी क्रिएटिविटी को शो करना। जितना सिंपल और जितना अच्छा आप क्रिएटिव बनाओगे, जितना अच्छा लोगो बनाओगे, लोग यहाँ पे उतना ही अप्रिशिएट करेंगे। और ख़ासकर ये ऐसे प्लेटफॉर्म है जहाँ पे सिंपल मिनिमलिस्टिक प्रोडक्ट्स को ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। आप यहाँ पे लोगो सैंपल्स चेक कर सकते हैं, जो जो यहाँ पे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया होगा सभी ने अपना लोगो यहाँ पे डाल रखा है। देखिए यहाँ पे। अब इसके बाद आप जब आपकी डिजाइन रेडी हो जाएगी तो आप क्या करोगे, आप यहाँ पे सबमिट एंट्री में जाओगे। सबमिट एंट्री में यहाँ पे I have read and understand the above requirement, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे हम। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पे देखिए 800 इंटू एट हंड्रेड पी एक्स का मिनिमम साइज का लोगो आपको यहाँ पे डालना है। कलर यहाँ पे आर जी बी, जिफ, जे पी जी और पी एन जी, ये तीन फॉर्मेट में आप इमेज डाल सकते हैं। Use image with light और डार्क बैकग्राउंड, आपका जो इमेज जो भी आप लोगो यूज करेंगे उसका बैकग्राउंड व्हाइट में होना चाहिए या डार्क में होना चाहिए। और 10 एम बी मैक्सिमम फाइल का साइज यहाँ पे बताया गया है। तो आप मान के चलिए अगर हम यहाँ पे कोई फाइल ऐड करके दिखाता हूँ और उसको मैं आपको करके दिखाता हूँ तो आपको भी एक आइडिया पड़ जाएगा। तो चलिए मैं अपना ही फोटो ले लेता हूँ।
यहाँ से मैं काट लेता हूँ, ड्रॉप डन क्रॉपिंग, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ से मैं ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है, डन क्रॉपिंग। अब यहाँ पे नेक्स्ट मैं डालूंगा, यहाँ पे मुझे डिस्क्रिप्शंस देना होगा क्योंकि मुझे लोगों से रिलेटेड पूरा डिटेल्स यहाँ पे प्रोवाइड करना होगा। अगर आप करते हैं तो ये क्या होगा, ये सामने वाला जो कॉन्टेस्ट जो चला रहा है, जिसको प्रोडक्ट की दरकार है, उसको अच्छे से समझ में आएगा कि आपने किस थॉट प्रोसेस के आ, सोच के इस लोगों को डिज़ाइन किया है। उसके बाद यहाँ पे आप यहाँ पे डिस्क्लोजर देंगे कि आपने जो भी बनाया ये ओरिजिनल है, ये इसमें कोई भी फ्री प्रोडक्ट्स आपने यूज़ नहीं किया। This entry includes element that are free और that the client will need to purchase. अगर ऐसा कुछ है, अगर फ्री है तो कोई टिक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ ऐसा एलिमेंट है जो परचेस करना पड़ेगा तो आप यहाँ पे दो ही चीज़ हो सकता है, वो है फॉन्ट और इमेज। तो आप यहाँ पे प्राइसिंग के साथ यहाँ पे दे देंगे, इमेज है तो इमेज का कॉस्टिंग दे देंगे और उसके बाद नेक्स्ट करेंगे और आपका कॉन्टेस्ट में सबमिशन हो जाएगा। तो दोस्तों ये पूरा प्रोसेस था, बहुत ही इजी प्रोसेस है जिससे आप महीने का अच्छा खासा इनकम कर सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखा दूं यहाँ पे प्रोजेक्ट किस तरह के हैं, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट हैं। देखिए एक कॉन्टेस्ट जैसे ये 500 डॉलर का है, ये 300 डॉलर का है, ये 300 डॉलर का, ये 300 डॉलर है, ये 220 डॉलर का है, 255 डॉलर है, ये 300 डॉलर है। तो दोस्तों अगर आप महीने में सिर्फ दो कॉन्टेस्ट अगर जीत पाते हैं और उसकी वैल्यूएशन अगर 300 डॉलर हो या 250 डॉलर पर कॉन्टेस्ट हो, अगर आप दो कॉन्टेस्ट जीत पाते हैं तो महीने का 500 डॉलर होता है। 500 डॉलर अगर मैं आज के डेट में इंडियन करेंसी से कैलकुलेट करूं तो करीब करीब नहीं भी तो पैंतीस हज़ार रुपया होता है। तो दोस्तों आपको नहीं लगता है कि पैंतीस हज़ार रुपया आप आसानी से कमा सकते हो?
तो गाइस आपको समझ में आ गया होगा कि CrowdSpring में कैसे आप इनरोल करोगे, कैसे आप वहां पे बिड करोगे प्रोजेक्ट पे, किस तरह से आप अपना डिजाइन सबमिट करोगे और किस तरह से इनकम करोगे। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले, कमेंट करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, क्योंकि मैं Work From Home का सीरीज आपके लिए लेके आया हूं जहां पे मैं बताऊंगा कि घर बैठे इनकम आप कैसे करोगे। फिर मिलूंगा एक नए टॉपिक नए सब्जेक्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।